Welcome to exam time. आज मैं आप लोगों से 14 अप्रैल को मिल रहा हूँ और 14 अप्रैल से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये वीडियो एग्जामिनेशन व्यू से, उसके बाद आपके नॉलेज की दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अब तेलंगाना के बाद किस राज्य सरकार ने लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है? तो इसका सही जवाब है तमिलनाडु। तो अभी हाल ही में तेलंगाना के बाद तमिलनाडु ने भी लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है। अब यहाँ पे बात आई सबसे पहले तेलंगाना की। तो तेलंगाना की कैपिटल कहाँ है? हैदराबाद। कहाँ है? हैदराबाद। और तेलंगाना के सीएम कौन है? के चंद्रशेखर राव। ये है के चंद्रशेखर राव जो कि तेलंगाना के सीएम हैं। तेलंगाना के गवर्नर कौन है? तमिलसै सौंदरराजन। तमिलसै सौंदरराजन। तो ये हो गई बात तेलंगाना की। अब ये बढ़ाया किसने है? तमिलनाडु ने लॉकडाउन को बढ़ाया है। तो तमिलनाडु के बारे में भी जान लेते हैं। तमिलनाडु के सीएम कौन है? के पलानीस्वामी। के पलानीस्वामी। और तमिलनाडु की कैपिटल कहाँ है? चेन्नई। कहाँ है? चेन्नई। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी सर्च इंजन गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने कोरोना महामारी का मुकाबला करने हेतु गिव इंडिया को कितने रुपए की सहायता की है? तो इसका सही जवाब है फाइव करोड़ रुपीज, यानी पाँच करोड़ रुपए की सहायता की है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये है सुंदर पिचाई। और इनके बारे में और भी बहुत सारी फैक्ट्स हैं जो आपको जान लेना आवश्यक है। इससे पहले जो है गूगल ने ही कोरोना से निपटने हेतु 80 करोड़ डॉलर सहायता की घोषणा की थी। ये तो पर्सनली सुंदर पिचाई ने दिए हैं, लेकिन गूगल की तरफ से 80 करोड़ डॉलर सहायता की घोषणा अभी हाल ही में की गई थी। इस 80 करोड़ डॉलर में एनजीओ और बैंकों के लिए 20 करोड़ डॉलर का निवेश कोष भी शामिल है। ये बात भी आपको याद रखना है। अब बात आई यहाँ पर गूगल की, तो गूगल के बारे में जानते हैं। गूगल के सीईओ वर्तमान में कौन है? सुंदर पिचाई। सुंदर पिचाई। और गूगल के संस्थापक कौन है? तो गूगल के दो संस्थापक हैं, एक लैरी पेज, सर्गेई ब्रिन, जो कि आपको अगले क्वेश्चन में दिखाई देंगे। लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन गूगल के संस्थापक हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस से लड़ रहे डॉक्टर, नर्स और मेडिकल स्टाफों को सम्मान देने के लिए किसने डूडल बनाया है? तो ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि अभी वर्तमान के समय में, वर्तमान में डॉक्टर, नर्स और मेडिकल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो अपनी ज़िंदगी को दांव पे लगाकर लोगों का इलाज कर रहे हैं। तो इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। और गूगल ने इसको अभी सम्मान देने के लिए डूडल बनाया है। और इस डूडल की खासियत है कि उस डूडल पर अगर क्लिक किया जाए तो वो डूडल डॉक्टरों के सम्मान में एक वीडियो चलाती है। तो अभी किसने ये सम्मान देने के लिए डूडल बनाया है? तो गूगल ने बनाया है। आप अपने गूगल के सर्च बार में जाकर आप उस डूडल पे क्लिक करके उस वीडियो को देख भी सकते हैं। तो अब बात आई यहाँ पर गूगल की। तो गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। उसके बाद अभी मैंने बताया था गूगल के संस्थापक, तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं गूगल के संस्थापक ये हैं लैरी पेज और ये है सर्गेई ब्रिन। सर्गेई ब्रिन जो कि कौन है? गूगल के संस्थापक हैं। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बनते थे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विभिन्न धर्मों के बीच संवाद को प्रोत्साहित करने वाले के रूप में पहचाने जाने वाले पूर्व प्रमुख प्रमुख रब्बी एलियाहू बख्शी का निधन हो गया है। वे किस देश से थे? तो वे इजराइल से थे। और इनका काम था विभिन्न धर्मों के बीच संवाद को प्रोत्साहित करना, यानी कि बात विचार को करने के लिए प्रोत्साहित करना। तो ये कहाँ के थे? इजराइल के थे। ये हैं रब्बी एलियाही, एलियाहू बख्शी, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। अब यहाँ पे बात आई इजराइल की, तो इजराइल के बारे में हम लोग थोड़ा सा जानते हैं। तो इससे पहले आप ये जान लीजिए कि इनका जो निधन हुआ है कोरोना वायरस के कारण हुआ है और ये 79 ईयर्स ओल्ड थे, उनासी वर्ष के थे। अब यहाँ बात आई इजराइल की, तो इजराइल के अभी, इजराइल के अभी कैपिटल कहाँ है ये आपको याद रखना है। तो इजराइल की कैपिटल है जेरूसलम। कहाँ है? जेरूसलम। और इजराइल के वर्तमान में पीएम कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। बेंजामिन नेतन्याहू ये वर्तमान में अभी इजराइल के पीएम हैं। और प्रेसिडेंट कौन है यहाँ के? तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं रूवेन रिवलिन। रूवेन रिवलिन यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और इसके बाद यहाँ की करेंसी क्या है? तो यहाँ की करेंसी है इजरायली नई रॉकेल। इजराइल नई रॉकेल यहाँ की करेंसी है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बनते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना के मद्देनज़र कक्षा सिक्स, सेवन, एट, नाइन एवं एलेवन के छात्रों को बिना परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट करने का निर्णय लिया है? तो ये निर्णय लिया है अभी वर्तमान में उत्तर प्रदेश सरकार ने। उत्तर प्रदेश सरकार ने। अब यहाँ पे बात आई कि ऐसा निर्णय क्यों लिया गया है, तो ये कोरोना महामारी के कारण सभी कामकाज अभी ठप पड़े हुए हैं। इसके कारण कक्षा सिक्स, सेवन, एट, नाइन और एलेवन के जो भी छात्र होंगे उन्हें बिना परीक्षा में बैठे उनके परफॉर्मेंस के आधार पर, पिछली कक्षा के परफॉर्मेंस के आधार पर अगली कक्षा में उन्हें प्रमोट कर दिया जाएगा। तो ये निर्णय लिया गया उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। अब बात आई उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल याद रखना है आपको, लखनऊ। उत्तर प्रदेश की कैपिटल कहाँ है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। कौन है? योगी आदित्यनाथ। और ये हैं योगी आदित्यनाथ।
उसके बाद उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? आपको गवर्नर का नाम याद रखना है। तो गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। ये हैं आनंदीबेन पटेल। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बनते थे। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने भारत को लॉकडाउन को लेकर कौन से फॉर्मूले का सुझाव दिया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने भारत को अभी वर्तमान में लॉकडाउन को लेकर एक सुझाव दिया है। वो सुझाव है थ्री एल सुझाव, थ्री एल। अब आपको ये बात पता होना चाहिए कि थ्री एल क्या है। तो थ्री एल का अर्थ है ट्रिपल एल, मतलब कि L for life, L for livelihood और एल फॉर लिविंग। लाइफ का अर्थ होता है जीवन और दूसरा एल जो है उस एल का अर्थ है लाइवलीहुड, इसका अर्थ होता है आजीविका। और जो तीसरा एल है उसका अर्थ होता है लिविंग, और लिविंग का अर्थ होता है जीने का तरीका। ये तीन सुझाव अभी जो है थ्री एल का फॉर्मूला डब्ल्यू एच ओ ने यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी भारत को दिया हुआ है। यह है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की लोगो। और ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये कौन है? ये है डब्ल्यू एच ओ के हेड टेड्रोस अधानोम। कौन है? टेड्रोस अधानोम। ये डब्ल्यू एच ओ के हेड हैं। और इसमें एक बात आपको याद रखनी है, थ्री एल के फॉर्मूले के तर्ज पर ही लॉकडाउन पार्ट टू लगाया जा सकता है। अभी आप जान रहे हैं कि अभी लॉकडाउन पहले चरण का समाप्त होने वाला है, तो अगर लॉकडाउन पार्ट टू लगता है तो वो लॉकडाउन जो लगेगा थ्री एल के फॉर्मूले पर लगेगा। इस लॉकडाउन में जीवन को ध्यान में रखा जाएगा, उसके बाद आजीविका को ध्यान में रखा जाएगा और जीने के तरीके को ध्यान में रखा जाएगा। यानी कि एक तरह से कहा जा सकता है कि पूर्ण लॉकडाउन नहीं भी हो सकता है, ट्रिपल एल के फॉर्मूले पे चलते हुए लॉकडाउन लगाया जा सकता है। ये अभी किसने आ, कहा है? डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। अब बात आई डब्ल्यू एच ओ की। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई है? सेवेंथ अप्रैल 1948 में। और इसकी स्थापना सॉरी इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखना है। और मैंने अभी भी बताया आपको डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है? टेड्रोस अधानोम। ये है टेड्रोस अधानोम। तो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष तेरह अप्रैल को कौन सा महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है? तो कल था तेरह अप्रैल और तेरह अप्रैल को कौन सा महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष? तो आपको याद रखना है जालियांवाला बाग नरसंहार दिवस। जालियांवाला बाग नरसंहार दिवस आप सभी को पता है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था, तेरह अप्रैल 1919 को। और इससे जुड़े हुए बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनमें से कुछ आपको याद रखने हैं, जैसे कि तेरह अप्रैल 1919 को पंजाब के अमृतसर में एक बाग में यह नरसंहार हुआ था। और यह नरस नरसंहार क्यों कहा जाता है, इन्हें आपको याद रखना है। तो रॉलेट एक्ट के विरोध में जो सभा की गई थी, उस सभा को, उस सभा पर जनरल ओ डायर ने, जनरल ओ डायर, ये बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं कि गोली चलाने का आदेश किसने दिया था, तो जनरल ओ डायर ने गोली चलवा दी थी। और सभाओं की भीड़ में गोली चलने से उनमें बहुतों की मृत्यु हो गई थी, बहुत घायल हो गए थे। तो चूँकि वो दिवस काला दिवस के रूप में मनाया जाता है और उसे नरसंहार दिवस कहा जाता है। और इस पिक्चर में आपको बहुत सारी बातें समझ में आएगी। ये जो जालियांवाला बाग का मेन गेट है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है दूसरा पिक्चर, ये पिक्चर जो है जितने लोग वहाँ मरे थे उनको श्रद्धांजलि देने के लिए एक समाधि बनाई गई है। और ये तीसरा पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है, दीवारों पर जो छिद्र दिखाई दे रहे हैं वो गोलियों के निशान है जो कि अभी भी वहाँ पड़े हुए हैं। ये कहाँ की घटना है? पंजाब के अमृतसर में। तो जालियांवाला बाग नरसंहार दिवस कब मनाया जाता है? तेरह अप्रैल को मनाया जाता है। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गंभीर रूप से बीमार को कोरोना रोगियों के इलाज हेतु अपेक्षित प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो इसका सही जवाब है केरल। तो केरल वैसा राज्य बन गया है जो कि प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला है, जो कि गंभीर रूप से बीमार हैं उनके लिए। तो इन्हें मंजूरी अभी किसने दी है? तो इन्हें मंजूरी दी है आईसीएमआर ने, Indian Council for Medical Research ने इन्हें अभी मंजूरी दे दी है। अब आपको समझना ये जरूरी है कि ये प्लाज्मा थेरेपी होता क्या है। तो इन्हें समझने के लिए आप ध्यान से सुने। इसके अंतर्गत वह व्यक्ति जो कोविड नाइन्टीन से ठीक हुए हैं, ऐसे व्यक्ति जो पहले ठीक हो चुके हैं, उनके रक्त का प्लाज्मा लिया जाता है और उनके रक्त के प्लाज्मा को जो व्यक्ति गंभीर रूप से बीमार हैं उनके शरीर में ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है, उनके शरीर में ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। तो इससे क्या होता है कि उनके शरीर में जो है रोगाणुओं से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है। तो इसे कहते हैं प्लाज्मा थेरेपी, जो कि किसने आ, शुरू की है, कौन लागू किया है अभी हाल ही में? केरल सरकार ने। इसके बाद यह परियोजना कहाँ पे चलाई जा रही है, कहाँ पे ऐसा किया जाएगा? तो यह परियोजना तिरुवनंतपुरम में institute for medical sciences and technology द्वारा शुरू की गई है। कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में। किनके द्वारा? तो institute for medical sciences and technology के द्वारा जो है शुरू की गई है। अब बात आई यहाँ की कैपिटल, केरल की कैपिटल कहाँ है? तो केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम में। और यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम है पिनाराई विजयन। कौन है? पिनाराई विजयन। ये है पिनाराई विजयन। और यहाँ के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एलआईसी ने मार्च अप्रैल के प्रीमियम के लिए कितने दिवसीय विस्तार की अनुमति दे दी है? क्योंकि लॉकडाउन का समय चल रहा है, इस कारण से लोगों को परेशानी का सामना न करना पड़े, तो इस कारण से 30 दिवसीय विस्तार की अनुमति दे दी है। तो कोरोना के मद्देनज़र पॉलिसी धारक जितने भी होंगे उनको कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके कारण कि अभी एलआईसी ने मार्च तथा अप्रैल के प्रीमियम भुगतान के लिए 30 दिनों की दिनों का विस्तार दे दिया है। 30 दिनों तक जो है अब वो भुगतान कर सकते हैं। 30 दिन आगे बढ़ा दी गई है डेट को। अब यहाँ बात आई एलआईसी की, तो एलआईसी का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। एलआईसी का स्थापना कब हुई है? 1 सितंबर 1956 में। और एलआईसी के चेयरमैन कौन है? तो एम आर कुमार। कौन है? एम आर कुमार एलआईसी के चेयरमैन। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ईस्टर चिराओबा त्योहार के लिए राज्य सरकार ने आवश्यक वस्तुओं की खरीद बिक्री हेतु बाजारों को खोलने का निर्णय लिया गया है। यह त्यौहार कहाँ का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो ईस्टर और चिराओबा ये आपको याद रखना है, मणिपुर का त्यौहार है और बहुत ही फेमस त्यौहार है। और इसके आ, इसके लिए जो है बाजारों को खुले रखने के लिए अभी मणिपुर सरकार ने ऑर्डर दे दिया है, यानी इसमें बाजार खुले रहेंगे। और इसके इससे कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं जो कि आपको याद रखने हैं। जैसे कि यह जो त्यौहार है यह किन के द्वारा मनाया जाता है मणिपुर में? तो यह मणिपुर के एक विशेष समुदाय है जिसका नाम है मेइती। तो मेइती समुदाय द्वारा ये त्यौहार मनाया जाता है। अब बात आई मणिपुर की, तो मणिपुर की कैपिटल कहाँ है? इम्फॉल। कहाँ है? इम्फॉल। मणिपुर के सीएम कौन है? एन बीरेन सिंह। एन बीरेन सिंह। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो नजमा। यहाँ के गवर्नर कौन है? नजमा हेपतुल्ला। कौन है? नजमा हेपतुल्ला, यहाँ के गवर्नर हैं। तो इसी प्रकार से जितने भी क्वेश्चन आते जाते हैं आप उनसे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जरूर पढ़ें, क्योंकि बार-बार पढ़ते रहने पे वो आपको 100% डेफिनेटली याद हो जाएंगे। तो अभी इस पिक्चर में आप इस यहाँ पे इस पिक्चर में देख सकते हैं ये कौन है, एन बीरेन सिंह, जो कि यहाँ के सीएम हैं, और यहाँ की ये गवर्नर कौन है, नजमा हेपतुल्ला। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल में 70% वैश्विक वार्षिक वैश्विक उत्पादन हिस्सेदारी के साथ भारत हाइड्रोक्लोरोक्विन उत्पादक और निर्यातक चार्ट में किस स्थान पर है? तो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन अभी आप जान रहे हैं कि ये मलेरिया की दवाई दवाई है जो कि कोरोना पर बहुत असर डालती है, उन्हें जड़ से समाप्त तो नहीं करती लेकिन उनके वृद्धि को रोकती है, उन पर बहुत ज़्यादा असर डालती है। तो इसके उत्पादन में और निर्यात में अभी 70% पूरे विश्व में उत्पादकता कौन रखता है? तो भारत रखता है। और वह और भारत जो है अभी किस स्थान पर है? तो प्रथम स्थान पर है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है हाइड्रो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की संरचना, इस तरह की संरचना होती है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन दवाई की। इसके बाद आते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और इसमें एक और ज़रूरी बात याद रखनी है आपको कि यह बयान जो दिया गया है कि ये 70% उत्पादन में भारत प्रथम स्थान पर है, तो यह बयान किसके द्वारा दिया गया है? फार्मास्यूटिकल विभाग की ओर से यह बयान जारी किया गया है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वित्त मंत्रालय ने पीपीएफ सुकन्या समृद्धि खाते में अनिवार्य न्यूनतम जमा के लिए समय सीमा को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो जितने भी लोग सुकन्या समृद्धि खाते में राशि जमा करते हैं तो उनके लिए अभी समय सीमा को बढ़ा दी गई है कोरोना के मद्देनज़र। तो यह समय सीमा है थर्टीन्थ जून तक, यानी तीस जून तक बढ़ा दी गई है। और यह छूट किन्हें मिलेगी ये आपको याद रखना है। यह छूट पीपीएफ सुकन्या समृद्धि खाता यानी एसएसए और आवर्ती जमा यानी कि आरडी के खाता धारकों को ही मिलेगी। इसके बाद अब बात करते हैं हम लोग सुकन्या समृद्धि खाते के बारे में या तो फिर योजना के बारे में। क्या है सुकन्या समृद्धि योजना? तो सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत याद रखिएगा 22 जनवरी 2015 को हुई थी, 22 जनवरी 2015 को। और इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत इस योजना के अंतर्गत लड़की के माता-पिता को उनकी शिक्षा के लिए और लड़की की शादी के लिए एक फंड जमा कराने के लिए ये योजना लागू की गई थी। एक फंड जमा की जाती है, उसके बाद जो है जब उनकी उम्र हो जाती है शादी की तो उसके बाद उन्हें जो है वो फंड वापस मिलता है। तो ये शुरुआत अभी किन के द्वारा की गई थी? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पीपीएफ सुकन्या समृद्धि खाता योजना की शुरुआत की गई थी और इनकी अवधि को अभी फिलहाल 30 जून के लिए बढ़ा दिया गया है। ये है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। उसके बाद आते आगे बढ़ते हैं हम लोग और आज का प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, इसका जवाब आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज का प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष 14 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आज है 14 अप्रैल और बताना है कि आज कौन सा दिवस है और अपना जवाब आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज की वीडियो सीरीज यहीं पे समाप्त हो जाती है और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, अपना सुझाव दें ताकि मैं और इसमें इम्प्रूव कर सकूं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।